स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे YouTube channel Shahid Azmi live पर। क्रिस्टियानो रोनाल्डो सऊदी अरब के हो गए हैं। जी हां, मैं गलत नहीं बोल रहा हूं। सऊदी अरब के क्लब ने क्रिस्टियानो रोनाल्डो के साथ एक भारी भरकम डील के साथ साइन किया, यानी क्लब सऊदी अरब के क्लब के साथ अब क्रिस्टियानो रोनाल्डो खेलते हुए नजर आएंगे। वो क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो पुर्तगाल का खिलाड़ी जिसने एक सौ छियानवे अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले, वो क्रिस्टियानो रोनाल्डो जिसने दुनिया के बड़े बड़े club Manchester United, Real Madrid, Juventus जैसे क्लब के लिए खेला, वो क्रिस्टियानो रोनाल्डो जिसको लेने के लिए अपने क्लब में शामिल करने के लिए दुनिया के बड़े बड़े क्लब की लाइन लगी हुई थी, दुनिया के बड़े बड़े देशों के क्लब उनके पीछे पड़े हुए थे, तमाम क्लब और बड़े बड़े डील को पीछे छोड़ते हुए, यानी उन पर फौकियत देते हुए सऊदी अरब के क्लब के साथ वो खेलना चाह रहे थे और सऊदी अरब के क्लब में वो शामिल हो गए। यानी साल 2023 में वो सऊदी अरब के उस क्लब के साथ खेलेंगे जिस क्लब ने उनके साथ डील की। कौन सा क्लब सोचेंगे शायद आदमी मुअम्मा क्यों रख लें। जी हां, वो क्लब है Al nassr football club, जिसकी तरफ से वो खेलते हुए नजर आएंगे। वो खिलाड़ी खेलेगा जिसने अभी हाल ही में उसी सऊदी अरब के बगल में कतर में अपनी टीम यानी पुर्तगाल की तरफ से खेलते हुए क्वार्टर फाइनल मुकाबले से बाहर हो जाता है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो जिसने एक सौ छियानवे मुकाबले अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले, उसमें एक सौ अट्ठारह गोल किए। दुनिया के कम ही ऐसे खिलाड़ी जो वहां तक पहुंचे, उसने एक सौ अट्ठारह गोल अंतर्राष्ट्रीय मुकाबलों में खेले। साल दो हज़ार तीन में वो अंतर्राष्ट्रीय मुकाबले में पदार्पण करता है। बीस साल से वो अंतर्राष्ट्रीय मैचों में खेल रहा है। बीस साल पहले उसने क्लब स्तर के टूर्नामेंट बड़े क्लब मैनचेस्टर यूनाइटेड की तरफ से साइन किया था। साल दो हज़ार तीन से साल दो हज़ार नौ तक उसने मैनचेस्टर यूनाइटेड क्लब की तरफ से खेला। आज उसके बारे में बहुत सारी जानकारी दूंगा। पलके बिछाए सऊदी अरब के क्लब ने उनका स्वागत किया। सऊदी अरब के फुटबॉल लवर ने, सऊदी अरब के फुटबॉल के चाहने वालों ने जिस तरह से क्रिस्टियानो रोनाल्डो का स्वागत किया वो भी देखने वाला था। अल नस्र के खिलाड़ियों को क्या फायदा होगा, उस क्लब को क्या होगा, बहुत ज्यादा, क्योंकि कोई किसी से यूं ही नहीं डील करता। दो सौ ग्यारह मिलियन डॉलर छोटी मोटी रकम नहीं होती। दुनिया के बड़े बड़े खिलाड़ी इतनी रकम कमाने के लिए, इतनी रकम हासिल करने के लिए पसीने बहा देते हैं, उनके पैर घिस जाते हैं, बड़े बड़े खिलाड़ी वहां तक नहीं पहुंचते। क्रिस्टियानो रोनाल्डो को एक हजार सात सौ इक्यावन करोड़ रुपए में अल नस्र ने साइन किया, यानी अपने क्लब में शामिल किया। उससे पहले सऊदी अरब के क्लब से पहले उसने किस किस क्लब के साथ कितने मुकाबले खेले यह भी जल्दी जल्दी आपको बता दूं। सबसे पहले बताना चाहूंगा, साल दो हज़ार तीन से साल दो हज़ार नौ तक उसने मैनचेस्टर यूनाइटेड की तरफ से एक सौ छियानवे मुकाबले खेलते हुए उसने चौरासी गोल स्कोर किए थे। उसके बाद साल दो हज़ार नौ से लेकर साल दो हज़ार अठारह तक एक और क्लब, दुनिया का बड़ा क्लब रियल मैड्रिड की तरफ से उन्होंने खेला था और रियल मैड्रिड की तरफ से उन्होंने दो सौ बानवे मुकाबले खेलते हुए उसने तीन सौ ग्यारह गोल स्कोर किए थे। उसके बाद साल दो हज़ार अठारह से साल दो हज़ार इक्कीस तक जुआंस क्लब की तरफ से उन्होंने खेला था और जुआंस क्लब के अट्ठानवे मुकाबलों में उन्होंने हिस्सा लेते हुए गोल स्कोर किए थे अट्ठासी गोल। फिर दोबारा साल दो हज़ार बाईस में पहुंचते अपने उसी क्लब में जिस क्लब के साथ उसने बड़े क्लब के साथ अपने करियर की शुरुआत की थी, यानी पहुंचते दोबारा से मैनचेस्टर यूनाइटेड क्लब में और वहां पर उन्होंने चालीस मुकाबलों में हिस्सा लिया था और चालीस मैच खेलते हुए मैनचेस्टर यूनाइटेड की तरफ से उन्होंने जो दूसरी बार जब यानी दूसरी पारी जब खेली थी वहां पर उन्होंने गोल स्कोर किए थे 19 गोल। उसके बाद मैनचेस्टर यूनाइटेड के साथ उनके शायद कुछ वजूहात बनती, कुछ ऐसी स्थिति पैदा होती, उन्हें मैनचेस्टर को खैरबाद कहना पड़ता और आ जाते अल नस्र की तरफ, यानी सऊदी अरब आए थे और सऊदी अरब की तरफ से अब वो खेलते हुए नजर आएंगे। उस रेगिस्तान में खेलेंगे, उस रेगिस्तानी टीम की तरफ से खेलेंगे जिसने एक भारी भरकम एक हजार सात सौ इक्यावन करोड़ रुपए में उसके साथ डील की है। सऊदी अरब का, सऊदी अरब के फुटबॉल का इससे माना जाता काफी फायदा भी होगा। सऊदी अरब के खिलाड़ी उनसे सीखेंगे, जानेंगे, उस खिलाड़ी के, दुनिया के उस बड़े खिलाड़ी का एक लंबा तजर्बा उनमें शेयर होगा, जब उनके दरमियान बटेगा, उन, उनके आसपास जब वो खेलेगा, उनसे बहुत कुछ जानेंगे। न सिर्फ मौजूदा खिलाड़ी बल्कि आने वाली नस्लें, जो सऊदी अरब के फुटबॉल खिलाड़ी, जो युवा खिलाड़ी, जो युवा पौध है, वो भी उनसे सीखेगी, उनको जानेगी, उनको करीब से खेलते हुए देखेगी, करीब से उनको प्रैक्टिस में देखेगी, उनको ट्रेनिंग करते हुए देखेगी, बहुत कुछ हासिल करेगी, बहुत कुछ सीखेगी। दोस्तों ऐसी लगातार जानकारी आपको मैं देता रहूंगा। फिलहाल इस वीडियो में यहीं तक। मुझे शाहिद आज़मी को यह कहते हुए अनुमति दीजिए। हमारी बातचीत, हमारी रिपोर्ट अगर पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।